झटपट दुकान, स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
देश भर के तेल तिलहन बाजारों में बीते हफ्ते सभी तेल तिलहनों की थोक कीमतों में गिरावट दर्ज हुई। बाजार सूत्रों ने दावा किया कि खाद्य तेल तेल तिलहनों के थोक भाव में गिरावट आई है। यह पूछे जाने पर अगर गिरावट आई है तो आम उपभोक्ताओं को एक सौ नब्बे से दो सौ दस रुपये लीटर या उससे अधिक कीमत पर sarson तेल क्यों मिल रहा है? सूत्रों ने इस पर कहा कि यह वास्तविकता है कि थोक भाव कम हुए हैं। थोक विक्रेता आगे सप्लाई करने के लिए खुदरा कंपनियों को एक सौ बावन रुपये लीटर के हिसाब से आपूर्ति कर रहे हैं। खाद्य तेल के एक प्रमुख ने एक सौ बावन रुपये लीटर के भाव से बिक्री की, लेकिन खुदरा कंपनियां यदि इस कीमत में मनमानी वृद्धि कर रही हैं तो सरकार को उस पर अंकुश लगाने के बारे में जरूर सोचना चाहिए। छापेमारी से कुछ हासिल नहीं होगा, उल्टा इससे तेल कारोबार की सप्लाई चेन और प्रभावित हो जाएगी। सूत्रों ने कहा कि छापेमारी के बजाय केवल बाजार में घूम घूम कर खुदरा विक्रेता कंपनियों के अधिकतम खुदरा मूल्य एम आर पी की जांच की जाए तो समस्या की जड़ में पहुंचा जा सकेगा। सूत्रों ने बताया कि थोक बिक्री मूल्य के हिसाब से खुदरा में sarson तेल अधिकतम एक सौ अट्ठावन से एक सौ पैंसठ रुपये लीटर, सोयाबीन तेल अधिकतम एक सौ सत्तर से एक सौ बहत्तर रुपये लीटर मिलना चाहिए। इस कीमत पर उपभोक्ताओं को खाद्य तेल आपूर्ति के लिए सरकार को यथासंभव प्रयास करना होगा। Bureau report, Market Times T V.
आपके प्रोडक्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।